Namskar dosto, swagat hai apka hamare channel mein. Main naam hai Rishi और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के बारे में। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स खो जाता है या फिर हमारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हमें काम के वक्त नहीं मिल पाता है। ऐसे में हमें कहीं पे जो है अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट शो करना होता है, जहां पे कि हम अपना फोटोकॉपी नहीं लगा सकते हैं, यानी कि कॉपी डॉक्यूमेंट हम वहां पे नहीं दिखा सकते हैं, वहां पे हमें जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ही लगाना होता है। ऐसे में आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आप अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सिर्फ दो मिनट में किस प्रकार से निकाल पाइएगा, यानी कि आप ऐसा डॉक्यूमेंट जिसे एज ए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप कहीं भी यूज कर सकते हैं, या फिर सरकारी संस्थान हो, सरकारी जगह हो, या फिर जो है गैर सरकारी जगह, आप कहीं भी एज ए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, यानी कि पूरा पूरा उसे मान्यता होगा कि वो जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, आप कि, किसी भी जगह पे उसे लगा सकते हैं। तो वो डॉक्यूमेंट आप किस प्रकार से निकालेंगे, आज के इस वीडियो में हम उसी के ऊपर बात करने वाले हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को और जितना हो सके शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का ये वीडियो। दोस्तों, कई सारे ऐसे काम होते हैं जहां पे हमें जो है अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट शो करना होता है, यानी हमें दिखाना होता है, वो फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए हो या फिर किसी भी प्रकार का वेरिफिकेशन के लिए हमें जो है अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लगाना होता है, लेकिन हमारे पास जो है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं होता। ऐसे में दोस्तों भारत सरकार ने यहाँ पे एक नया जो है जरिया निकाला है जिससे कि आप जो है अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सिर्फ दो मिनट में प्राप्त कर सकते हैं और वो जो है हर जगह वैलिड होगा, यानी आप उसे कहीं भी यूज कर सकते हैं, किसी को भी दिखा सकते हैं, जिससे कि उसे जो है पूरा पूरा मान्यता मिलेगा आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के बराबर का। तो किस प्रकार से आपको निकालना है हम आपको बताते हैं। दोस्तों, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप अपने कंप्यूटर से भी निकाल सकते हैं और अपने मोबाइल फ़ोन से भी निकाल सकते हैं। दोस्तों, अभी के टाइम में सबसे ज़्यादा लोग जो है यहाँ पे मोबाइल फ़ोन का यूज करते हैं, तो मैं आपको जो है इस वीडियो में मोबाइल फ़ोन पे ही निकाल के दिखाऊंगा। तो सबसे पहले जो है आप digilocker से किस प्रकार से यहाँ पे अपना सारा डॉक्यूमेंट निकाल सकते हैं मैं आपको वो बताता हूँ। तो सबसे पहले चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से हमें जो है अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट निकालना है और किस प्रकार से हम उसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों, अपने किसी भी डॉक्यूमेंट को निकालने के लिए सबसे पहले आपको जो है अपने मोबाइल स्क्रीन पे आना है। मोबाइल स्क्रीन पे आने के बाद दोस्तों आपको जो है करना क्या है, प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको जो है यहाँ पे सर्च करना है digilocker. digilocker जैसे ही आप सर्च करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपको जो है एक ऐप दिखाई देता है। यहाँ पे आपको जो है इस ऐप को डाउनलोड करना होगा। तो मैंने जो है पहले से इस ऐप को डाउनलोड कर लिया है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको जो है यहाँ पे इंटरफेस खुल के दिखाई देगा। दोस्तों, इस ऐप को यूज करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप किसी भी तरह का आपका कोई भी डॉक्यूमेंट हो, जैसे कि आपका Aadhaar card, PAN card, driving licence, आपका मार्कशीट, यहाँ पे आपको जो है किसी भी प्रकार का कोई भी डॉक्यूमेंट हो तो यहाँ से आप आसानी से निकाल सकते हैं और इस डॉक्यूमेंट को आप कहीं भी यूज कर सकते हैं एज ए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, यानी कि पूरा पूरा इसका मान्यता होगा। मैं आपको वो भी दिखाऊंगा कि किस प्रकार से यहाँ पे पूरा लिखा गया है कि यहाँ पे पूरा पूरा मान्यता प्राप्त है भारत सरकार से और इसे किसी भी प्रकार से हम लीगली यूज कर सकते हैं। तो हमें करना क्या है, एक्सेस digilocker पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस आएगा। यहाँ पे हमें करना क्या है, क्रिएट अकाउंट, क्योंकि हम जो है पहली बार यहाँ पे कर रहे हैं तो हमें जो है यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले आधार नंबर मांगा जाएगा। दोस्तों आधार नंबर से लॉगिन तभी कीजिएगा, यहाँ पे क्रिएट अकाउंट तभी कीजिएगा जब आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक हो। तो हमारा जो है आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो मैं जो है यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर से करूँगा। तो don't want to use Aadhaar पर क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। मोबाइल नंबर मांगे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर डालूंगा। उसके बाद यहाँ पे ओटीपी मांगा जाएगा और फिर से जो है हमारा आधार कार्ड नंबर मांगा जाएगा। जैसे ही हम अपना सारा चीज़ देते हैं उसके बाद हमारा जो है अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब हमें करना क्या है, फिर से एक्सेस digilocker पे जाना है और उसके बाद यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों लॉगिन आप यहाँ पे मोबाइल नंबर से कर सकते हैं, आधार नंबर से कर सकते हैं, यूजर नेम से कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर आप मोबाइल नंबर से करते हैं तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। अगर आप आधार कार्ड से करते हैं तो आपके आधार कार्ड में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपी आएगा। तो हमें क्या, मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे जो है मैं अपने मोबाइल नंबर से यहाँ पे लॉगिन करने वाला हूँ। मैंने दोस्तों यहाँ पे लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपका इंटरफेस खुल के दिखाई देगा। इंटरफेस खुल के दिखाई देने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे किसी भी राज्य का किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट आप यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, किसी भी राज्य का, आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ से अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। अब डॉक्यूमेंट आपको किस प्रकार से डाउनलोड करना है मैं आपको वो बताता हूँ। अब दोस्तों जैसे कि मुझे यहाँ पे जो है अपना यहाँ पे मार्कशीट डाउनलोड करना है। जैसे मैं बिहार से हूँ तो मैं जो है यहाँ पे अपना बिहार बोर्ड का टेंथ का मार्कशीट डाउनलोड करना चाहता हूँ। तो मैं जो है यहाँ पे बिहार लिखूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक बिहार यहाँ पे आ गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बिहार बोर्ड स्टेट यहाँ आ रहा है, general administration, labour resource, transport department, Bihar का जितना भी डिपार्टमेंट है सभी का यहाँ पे आ गया। अब हमें करना क्या है, बिहार बोर्ड स्टेट जो है स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड पे हमें क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मार्कशीट पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पे आप प्रोविजनल भी डाउनलोड कर सकते हैं और ओरिजिनल मार्कशीट भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने जो है यहाँ पे मार्कशीट पे क्लिक किया। अब हमें यहाँ पे जो है रोल नंबर पूछा जा रहा है, रोल कोड पूछा जा रहा है, उसके बाद ईयर सेलेक्ट करने के लिए पूछा जा रहा है। मैं जैसे इतना सारा चीज़ डालता हूँ, यहाँ पे मैं अपना ईयर सेलेक्ट करना हूँ, जैसे गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करता हूँ तो हमारा डॉक्यूमेंट जो है सक्सेसफुली यहाँ पे सेव हो जाएगा। हमें करना क्या है, फिर से यहाँ पे जाना है थ्री लाइन पे, उसके बाद यहाँ पे जो इशू डॉक्यूमेंट पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है मेरा मार्कशीट आ चुका है। मैंने पहले से ही यहाँ पे कर लिया था तो मैं जो है यहाँ पे आपको दिखाने के लिए कर दिया हूँ। तो यहाँ पे मेरा मार्कशीट हो चुका है। अब हमें करना क्या है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें जो है ओपन विथ पूछा जाएगा कि हम किस चीज़ से यहाँ पे ओपन करना चाहते हैं। तो मैं जो है यहाँ पे पीडीएफ से ओपन कर लेता हूँ। पीडीएफ से ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो है ओरिजिनल मार्कशीट डाउनलोड हो चुका है। अब दोस्तों आपको बताते हैं कि यहाँ पे इसे आप कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि this certificate is generated by Digilocker directly from Bihar board database, यहाँ पे साफ साफ लिखा गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया गया this digitally signed document is legally valid as per IT act 2000। यहाँ पे यानी कि दोस्तों ये जो है IT act 2000 के अंतर्गत ये जो डॉक्यूमेंट है ये लीगली कहीं भी वैलिड है, आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको किसी भी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। अब दोस्तों हम चाहते हैं कि यहाँ पे दूसरा डॉक्यूमेंट जिसे डाउनलोड करें, मुझे जो है यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, तो मैं जो है यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से हमारा जो है यहाँ पे आ गया। तो हम जिस भी राज्य से आप हैं यहाँ पे पूरा राज्य दिया हुआ है, यहाँ पे असम, बिहार, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, दादीनगर, जितना भी यहाँ पे जो है राज्य है सभी राज्य का यहाँ पे जो है दिया गया है। तो मैं जो है यहाँ पे बिहार से हूँ तो मैं जो है बिहार पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे हमें करना क्या है, यहाँ पे अपना ड्राइविंग लाइसेंस नंबर डालना हूँ, गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे आप जितना भी डॉक्यूमेंट डाउनलोड कीजिएगा, जितना भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ से ओरिजिनल निकालिएगा, आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि आपके डॉक्यूमेंट्स में नाम और आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपका मैच होना चाहिए आपके आधार कार्ड से। जब तक आपका जो है यहाँ पे नाम और डेट ऑफ बर्थ मैच नहीं करता है तो यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट जो है फैच नहीं करेगा, आपका डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे आपका नहीं निकलेगा। तो ये दो चीज़ जो है आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि आपका ये दो चीज़ यहाँ पे सबसे पहले रहना चाहिए, तभी आप जो है यहाँ पे आप अपना डॉक्यूमेंट निकाल सकते हैं। अब दोस्तों आप, आप किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट निकालना चाहते हैं, आप जो भी डॉक्यूमेंट किसी भी जो है डिपार्टमेंट का डॉक्यूमेंट निकालना चाहते हैं तो यहाँ से आप जो है आसानी से निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने सेंट्रल गवर्नमेंट का क्लिक किया तो जितना भी सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम चल रहा है सभी का डॉक्यूमेंट यहाँ से आप निकाल सकते हैं। अब जैसे कि मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ कि सेंट्रल गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का यहाँ पे इस प्रकार से आया कि हमें जो है सिर्फ हमें बिहार का निकालना है, असम का निकालना है, तो मैं जो यहाँ पे बिहार पे क्लिक करूँगा, असम का निकालना है असम पे क्लिक करूंगा। जिस भी राज्य का हमें निकालना है स्टेट गवर्नमेंट का, सारा राज्य का दिया हुआ जितना भी स्टेट गवर्नमेंट का स्कीम होगा उसके अंतर्गत जितने भी सर्टिफिकेट या फिर डॉक्यूमेंट होंगे वो आप आसानी से यहाँ से निकाल सकते हैं। कोई भी डॉक्यूमेंट आपको ढूंढना हो तो ब्राउज पे आपको क्लिक करना है, सर्च में आपको जो है लिख देना है, आपका डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा और आप आसानी से यहाँ पे निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट अपना निकाल सकते हैं और इसे कहीं भी यूज कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।